आदेश आदेश, माता काली को आदेश, भैरव बाबा को आदेश, सुख करनी दुख हरणी माँ बूट भवानी को आदेश। बहुत समय से आप सभी के मैसेजेस और मेल्स आ रहे थे कि माँ हाजरात साधना के विषय में कुछ जानकारी दीजिए। हाजरात क्या होता है और किस शक्ल में होता है और ये किस प्रकार साधकों के कार्य सिद्ध करता है। तो ये विधान जो है ये सनातन धर्म पर आधारित है। जैसे आज तक आपने सुना होगा सुलेमानी हाजरात जो इस्लाम पर आधारित होते हैं, पर यह हिंदू देवी देवताओं से भी संबंधित होते हैं। इसमें मेहनत बहुत होती है इस साधना को करने में, परंतु फल की प्राप्ति अवश्य होती है। जैसे दूसरी साधनाओं में देखा जाता है कि कई बार साधक अति आवश्यक बहुत मेहनत करते हैं, सालों साल साधनाएं करते हैं, पर उन्हें सफलता प्राप्त नहीं होती। परंतु हाजरात साधना एक ऐसी साधना है, इसमें आपकी सफलता की सौ प्रतिशत गारंटी होती है। अब इस साधना को कब किया जा सकता है? किसी भी चंद्र ग्रहण, सूर्य ग्रहण पर, और इसके कुछ विशेष दिन होते हैं, सात दिनों में से कोई विशेष दिन होते हैं, उन दिनों पर भी आप इस हाजरात साधना को कर सकते हैं। परंतु सूर्य ग्रहण व चंद्र ग्रहण में आपको इस साधना को करने से विशेष सफलता मिलती है। हाजरात शक्ति तो है, परंतु ये एक प्रकार की क्रिया है जिसके माध्यम से हम किसी का भी भूत भविष्य वर्तमान में होने वाली घटनाओं को सरलता से देख सकते हैं। और ये आपको उन अदृश्य शक्तियों को, उन ब्रह्मांडीय शक्तियों को भी दिखाता है जिसकी चाह आज हर मनुष्य विशेष रखता है कि हम उन आकाशीय शक्ति, उन उन पारलौकिक शक्ति, तांत्रिक क्रियाएं, अघोरी क्रियाओं के चमत्कार देखें कि उनकी कैसी दुनिया होती है जो हमने सिर्फ ख्वाबों में ही सुनी होती है। बहुत से ऐसे कार्य होते हैं जिनमें हमें भूतकाल और भविष्यकाल में होने वाली घटनाएं जानने की अति आवश्यकता होती है, तो ये हाजरात उन कार्यों को सिद्ध करते हैं। आजकल लोगों ने हाजरात के नाम पर लूटना शुरू कर दिया है। जिसको सिद्ध हुआ है वो उनकी रोजी रोटी बन गई है। ये विधान बहुत ही विशेष तरीके से और बहुत ही उत्तम कार्य करता है। इसे अन्य भाषा में कजली लगाना कहते हैं, कुछ लोग इसे अंजन भी बोलते हैं। ये विधान हाजरात नाम से प्रसिद्ध प्रचलित हुआ है।
इस क्रिया से आप स्वयं अपनी आंखों में या अंगूठे के नाखून पर काजल लगाकर देख सकते हैं। वैसे बच्चों को अंजन या बच्चों के अंगूठों पर काजल लगा के इस क्रिया को किया जाता है, परंतु ये हाजरा साधना जिसके विषय में हम बात कर रहे हैं, इसमें मनुष्य और साधक भी अपनी आंखों पर काजल व अंगूठे पे काजल लगा के भूत भविष्य वर्तमान देख सकता है और कार्य ले सकता है और देवताओं का आवाहन भी कर सकता है ताकि आपकी परेशानियां दूर हो। यह साधना मेरे तरफ से आपको एक गिफ्ट है। नवरात्रि के शुभ अवसर पर जो नवरात्रि आ रही है, यदि आप उस समय साधना को करते हैं तो ये तुरंत सिद्ध हो जाती है। परंतु बस आपको इस साधना को पूरे धैर्य विश्वास से करना होगा। सबसे खास ये है हाजरात सुमेरु मंत्र, जिसके माध्यम से आप हाजरात साधना में सफल हो जाएं। बस मेहनत और विश्वास रखें। ये एक बहुत ही प्राचीन और दुर्लभ साधना है और जो भी साधक इस साधना को करना चाहते हैं वो हमसे संपर्क करें। आज की वीडियो में इतना ही। यदि आप हाजरात के बारे में और जानकारी चाहते हैं, साधना करने चाहते हैं तो केंद्र द्वारा संपर्क करें। अधिक से अधिक हमारी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि और भी साधक जो साधना में सफल नहीं हुए हैं उनके ये साधना काम आ सके। आशा करती हूँ आप सभी सुखी होंगे, साधनाएं आपकी फलित हों, आशीर्वाद है। आदेश आदेश।